दोस्तों, हाल ही में ही हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने हमारी नौसेना की फायर पावर को बढ़ाने के लिए नौसेना के लिए सबसे एडवांस Next Generation की Frigate का Approval दे दिया है। और ये Frigate कितनी घातक होने वाली हैं, आप केवल इसी बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि ये Frigate इतना दम रखेंगी कि ये पाकिस्तान की नौसेना को घुटने टिकवाने पर मजबूर कर देंगी और हमको पाकिस्तान के खिलाफ डिस्ट्रॉयर का इस्तेमाल करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। दरअसल पूरा मामला कुछ इस प्रकार है कि हाल ही में ही हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने हमारी नौसेना की फायर पावर को बढ़ाने के लिए सात नई Next Generation की Frigate की खरीद का Approval दे दिया है और ये नई सात Next Generation की Frigate की कीमत हमको सत्तर हजार करोड़ के आसपास पड़ने वाली है। ये Frigate हमारी नीलगिरी क्लास की Frigate का फॉलो ऑन ऑर्डर होने वाली है। हम पहले ही अपनी नौसेना की फायर पावर को बढ़ाने के लिए सात नीलगिरी क्लास की Frigate का ऑर्डर दे चुके हैं और उस ऑर्डर की कीमत हमको चालीस हजार करोड़ रुपए पड़ी थी। इन Frigate के डिजाइन को वॉरशिप डिजाइन ब्यूरो ने बनाकर तैयार किया था और इन Frigate का निर्माण मझगांव डॉक शिप बिल्डर और गार्डन रीच शिप इंजीनियर्स ने मिलकर किया है। और इन सात Frigate में से चार Frigate को तो मझगांव डॉक शिप बिल्डर ने बनाकर तैयार किया है और जो बची हुई तीन Frigate हैं उनको गार्डन रीच शिप बिल्डर और इंजीनियर ने बनाकर तैयार किया है। नीलगिरी क्लास की Frigate पर 2017 में काम शुरू किया गया था और अब साढ़े छह साल बाद पहली Frigate पूरी तरीके से बनकर तैयार हो चुकी है, जिसका नाम INS Nilgiri होने वाला है। और इस Frigate के इस समय भारतीय नौसेना ने सी ट्रायल को भी शुरू कर दिया है और उम्मीद इस बात की की जा रही है कि नीलगिरी क्लास की Frigate की डिलीवरी जल्द ही हमारी नौसेना को मिल भी जाएगी और 2026 तक मझगांव डॉक शिप बिल्डर और गार्डन रीच शिप बिल्डर इस ऑर्डर को पूरा भी कर देंगी। जो हमने नीलगिरी क्लास की Frigate बनाई है, ये प्रोजेक्ट अल्फा के तहत बनाई गई हैं और अब जो नई Frigate बनाई जाएंगी उनको ब्रावो प्रोजेक्ट के तहत बनाया जाएगा। जो ये नई Frigate होने वाली हैं, इन Frigate के अंदर ज्यादा कोई अंतर नीलगिरी क्लास की Frigate के अकॉर्डिंग नहीं होगा। नई Frigate के अंदर भी वो सभी मिसाइल लगी होंगी जिनका इस्तेमाल हम अपनी नीलगिरी क्लास की Frigate में कर सकेंगे। इंजन भी इन नई Frigate में सेम लगा होगा और कुछ सेंसर भी बिल्कुल सेम लगे होंगे। जहां पर हमको थोड़ा बहुत चेंज देखने को मिल सकता है। वो चेंज यह होगा कि जहां पर हम इस समय ब्राक एट मिसाइल का इस्तेमाल करते हैं, ब्राक एट मिसाइल की जगह पर हम अपनी नई Next Generation की Frigate के अंदर V L S R SAM का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जहां पर हमने INS Nilgiri के अंदर ब्रह्मोस मिसाइल का इस्तेमाल किया है, वहीं पर हम अपनी नई Next Generation की Frigate के अंदर इंडिजीनियस क्रूज मिसाइल का इस्तेमाल कर सकते हैं।
और उम्मीद इस बात की भी की जा रही है कि जो ये हमारी नई Frigate होने वाली है, इन Frigate के अंदर दुश्मन देशों के कामिकाजी ड्रोनों को मारने के लिए लेजर डिफेंस सिस्टम को भी लगाया जा सकता है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि आपको क्या लगता है कि ये नई Next Generation की सात Frigate हमारी नौसेना को कब तक मिल पाएंगी। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching.